दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों एनसीईआरटी श्रृंखला में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे आठवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय दस, किशोरावस्था की ओर। दोस्तों इस वीडियो में आप जानेंगे किशोरावस्था और यौवनारंभ क्या होता है, इसकी एज क्या होती है, यौवनारंभ में होने वाले प्रमुख परिवर्तन कौन से हैं, यानी यौवनारंभ के लक्षण कौन से हैं, मानव में जनन काल और उसकी अवधि कितनी होती है, बच्चों का लिंग निर्धारण किस प्रकार से होता है, यानी लड़का या लड़की कैसे उत्पन्न होते हैं, और अंत में इस अध्याय का सारांश आप पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो आठवीं कक्षा के एनसीईआरटी का अध्याय दस, किशोरावस्था की ओर। दोस्तों पिछले अध्याय में आपने पढ़ा था कि जंतु किस प्रकार से जनन करते हैं। मानव और बहुत से अन्य जंतु एक निश्चित आयु तक पहुंचने के बाद ही जनन कर सकते हैं। मानव किसी निश्चित आयु के बाद ही क्यों जनन कर सकते हैं, इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों इस अध्याय में आप मानव के शरीर में होने वाले उन परिवर्तनों या बदलावों के बारे में पढ़ेंगे जिनके उपरांत वह जनन के लिए सक्षम हो पाता है। अध्याय नौ में आप मानव जननांगों के विषय में पढ़ चुके हैं और इस अध्याय में हम उन हार्मोन्स के विषय में चर्चा करेंगे जो शिशु या बच्चे में होने वाले परिवर्तनों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और जिसके कारण बच्चा बड़ा होकर वयस्क हो जाता है। सबसे पहली प्रक्रिया होती है बच्चे के बाद, यानी शैशवावस्था के बाद सबसे अगली उसकी अगली अवस्था होती है किशोरावस्था और यौवनारंभ। दोस्तों बूझो जो है वो अपना बारहवां जन्मदिन मना रहा था। मित्रों के चले जाने के बाद बूझो और पहेली अपने माता-पिता के साथ बातें करने लगे। पहेली एक कन्या विद्यालय में पढ़ती है, वह हंसने लगी। उसने टिप्पणी की कि बूझो के कई मित्रों जिनसे वह एक वर्ष बाद मिली थी, उनकी लंबाई एकाएक कितनी बढ़ गई है। उनमें से कुछ तो मूछे आने से जोकर या कार्टून नजर आ रहे थे। उसकी माँ ने समझाया कि लड़के बड़े हो गए हैं। दोस्तों वृद्धि जन्म के समय से ही होने लगती है। जो भी बच्चा पैदा होता है यानी जन्म लेता है, उसके बाद से उसमें वृद्धि या प्रवर्धन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। लेकिन दस या ग्यारह वर्ष की आयु के बाद वृद्धि में एकाएक तीव्रता आती है और वृद्धि साफ दिखाई देने लगती है और शरीर में होने वाले परिवर्तन जो होते हैं वो वृद्धि या विकास की प्रक्रिया का एक भाग होते हैं और यह इस बात का संकेत है कि अब आप बच्चे नहीं रहे और युवावस्था में कदम रख रहे हैं। दोस्तों शरीर में होने वाले इस परिवर्तन की अवधि कब तक रहती है, ये सवाल उठता है। और एक ऐसा सवाल है दोस्तों, इसका प्रश्न सभी को या सभी बच्चों के मन में आता है। दोस्तों जीवन का ये ऐसा अजीब काल है कि इसमें आप न तो बच्चे रहते हैं न ही बड़े, और इसीलिए पहेली कहती है कि मैं जिज्ञासु हुई कि क्या बाल्यकाल और युवावस्था के मध्य की इस अवधि को कोई विशेष नाम दिया जाता है? बिल्कुल दोस्तों, जो बाल्यकाल है और युवावस्था की इस जो बीच की एज है उसको एक विशेष नाम दिया जाता है। आप जानते हैं वृद्धि एक प्राकृतिक प्रक्रिया है और जीवन काल की वह अवधि जब शरीर में ऐसे परिवर्तन होते हैं जिसके परिणाम स्वरूप जनन परिपक्वता आती है, किशोरावस्था या एडलोसेंस कहा जाता है। तो किशोरावस्था ये बाल्यावस्था और यौवन के बीच का समय होता है और ये ऐसा समय काल होता है, इसमें जीवन काल की वह अवधि होती है, इसमें शरीर में अनेक परिवर्तन होते हैं और जनन की परिपक्वता आती है, उसे किशोरावस्था कहा जाता है। किशोरावस्था की आयु सीमा क्या होती है? तो किशोरावस्था दोस्तों लगभग 11 वर्ष की आयु से प्रारंभ होकर 18 या 19 वर्ष की आयु तक रहता है। यह अवधि अंग्रेजी के टीन्स या 13 से लेकर 18 या 19 वर्ष की आयु तक होती है और किशोरों को इसी कारण से टीन एजर्स भी कहा जाता है। और लड़कियों में यह अवस्था लड़कों की अपेक्षा एक या दो वर्ष पूर्व प्रारंभ हो जाती है और किशोरावस्था की अवधि व्यक्तियों में भिन्न-भिन्न होती है। दोस्तों किशोरावस्था के दौरान मनुष्य के शरीर में अनेक परिवर्तन आते हैं। किशोरावस्था क्रांतिकारी अवस्था है जीवन की और इसका कारण ये है कि किशोरावस्था के दौरान मनुष्य के जीवन में कई परिवर्तन आते हैं और यह परिवर्तन यौवनारंभ का संकेत देता है। इनमें से सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन है लड़के और लड़कियों की जनन क्षमता का विकास होना। तो किशोरावस्था की प्रक्रिया में जो सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन होता है वो जनन क्षमता का विकास होना होता है और किशोर की जनन परिपक्वता के साथ ही यौवनारंभ आरंभ हो जाता है। दोस्तों पहेली और बूझो को एहसास होता है कि लंबाई में एकाएक वृद्धि और लड़कों में हल्की दाढ़ी मूछों को आना किशोरावस्था के लक्षण हैं और वे यौवनारंभ में होने वाले अन्य परिवर्तनों के विषय में भी जानना चाहते हैं। और हमारे भी मन में ये जिज्ञासा है, तो आइए जानते हैं यौवनारंभ में होने वाले परिवर्तन कौन-कौन से होते हैं, यानी कि यौवनारंभ के प्रमुख लक्षण कौन-कौन से होते हैं। तो सबसे पहला लक्षण है लंबाई में वृद्धि। दोस्तों लंबाई में ऐसे तो वृद्धि जन्म के साथ ही शुरू हो जाती है, लेकिन लंबाई में एकाएक वृद्धि यौवनारंभ के दौरान होने वाला सबसे अधिक दृष्टिगोचर परिवर्तन है। और इस समय शरीर की लंबी अस्थियों की अर्थात हाथ और पैरों की अस्थियों की लंबाई में वृद्धि होती है और व्यक्ति जो है वो लंबा हो जाता है। यहाँ पर एक चार्ट दिया गया है दोस्तों, इसमें लड़के और लड़कियों की आयु के साथ लंबाई में वृद्धि की औसत दर को दर्शाया गया है।
और इसमें जो कॉलम दो और तीन है, किसी व्यक्ति की लंबाई को प्रतिशत में दर्शाया गया है जो कि किसी आयु पर पहुंचने में होती है। यहाँ पर देखिए, ये आपकी आयु जो है आठ वर्ष और पूर्ण लंबाई का प्रतिशत आठ वर्ष में लड़कों का बहत्तर प्रतिशत और लड़कियों का सतहत्तर प्रतिशत होता है। नौ वर्ष की आयु में जो पूर्ण लंबाई का प्रतिशत है ये पचहत्तर प्रतिशत और इक्यासी प्रतिशत। इसी प्रकार से जो सत्रह वर्ष की आयु होती है इसमें लड़कों की लंबाई अधिकतम निन्यानवे प्रतिशत और लड़कियों की लंबाई सौ प्रतिशत तथा अट्ठारह वर्ष की अवस्था में लड़कों का लंबाई सौ प्रतिशत और लड़कियों की भी हंड्रेड परसेंट बढ़ जाती है। तो ये जो है अट्ठारह वर्ष की अवस्था में जो लंबाई का विकास होता है ये पूर्ण हो जाता है। और पूर्ण लंबाई के लिए गणना आप सेंटीमीटर में इस प्रकार से कर सकते हैं कि वर्तमान लंबाई कितनी है और वर्तमान आयु में पूर्ण लंबाई का प्रतिशत गुणे हंड्रेड। ये चार्ट में दिए गए मात्रक के अनुसार आप इसको देख सकते हैं। दोस्तों, एक लड़का, इसकी आयु नौ वर्ष है और लंबाई 120 सेंटीमीटर है, तो वृद्धि काल की समाप्ति पर उसकी अनुमानित लंबाई कितनी होगी? ये आप 120 बाई 75 इंटू सौ सेंटीमीटर से, तो उस बच्चे की लंबाई जो है उसके वृद्धि काल की समाप्ति पर 160 सेंटीमीटर होगी इस चार्ट और फार्मूले के अनुसार। तो आप समझ गए होंगे कि जो किशोरावस्था है वो वृद्धि या आयु में वृद्धि की अवस्था होती है। यहाँ पर दोस्तों एक चार्ट के माध्यम से आयु के साथ बढ़ती ऊंचाई का प्रतिशत दिया गया है। दोस्तों, आरंभ में लड़कियां लड़कों की अपेक्षा अधिक तीव्रता से बढ़ती हैं। लड़कियों की जो विकास दर या वृद्धि दर होती है वो लड़कों की अपेक्षा शुरुआत में अधिक होती है, लेकिन लगभग 18 वर्ष की आयु तक जो है लड़के और लड़कियां यानी दोनों अपने अधिकतम लंबाई प्राप्त कर लेते हैं और अलग-अलग व्यक्तियों की लंबाई में दर वृद्धि की दर भी अलग-अलग होती है। कुछ यौनारंभ में तीव्र गति से बढ़ते हैं और बाद में यह गति धीमी हो जाती है, जबकि कुछ धीरे-धीरे वृद्धि करते हैं। दोस्तों, पहेली इसलिए चिंतित है क्योंकि वो कहती है कि मैं लंबी हो गई हूँ लेकिन शरीर की तुलना में मेरा चेहरा छोटा है। दोस्तों, पहेली के चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है और शरीर के सभी अंगों में समान दर से वृद्धि नहीं होती है। कभी-कभी ऐसा होता है किशोर के हाथ और पैर शरीर के अन्य अंगों की अपेक्षा अधिक बड़े दिखाई देते हैं, लेकिन शीघ्र ही दूसरे भाग में भी वृद्धि कर शारीरिक अनुपात को संतुलित कर देते हैं, इसलिए शरीर सुडौल हो जाता है। और आपने ये भी ध्यान दिया होगा दोस्तों कि किसी व्यक्ति की लंबाई उसके परिवार के किसी न किसी सदस्य के लगभग समान होती है और इसका कारण ये है कि लंबाई का जो फैक्टर है दोस्तों वो माता-पिता से प्राप्त जीन पर निर्भर करता है। यानी माता-पिता में से यदि कोई लंबा है तो बच्चा या तो बहुत अधिक लंबा हो सकता है या फिर माता-पिता में से किसी एक के बराबर यानी छोटा होता है। दोस्तों, वृद्धि के इन वर्षों में जो किशोरावस्था किशोरावस्था की आयु है, इन वर्षों में यदि उचित प्रकार का संतुलित आहार मिले अस्थियों, पेशियों और शरीर में वृद्धि के लिए जो संतुलित आहार है वो बहुत ज़रूरी होता है और ये संतुलित वृद्धि के लिए बहुत पर्याप्त पोषण जो है प्राप्त करने में सहायता करता है और किशोर की पोषक आवश्यकताओं के विषय में आप आगे पढ़ेंगे। दूसरा परिवर्तन है, पहला परिवर्तन आपने देखा कि लंबाई में वृद्धि होती है, दूसरा है शारीरिक आकृति में परिवर्तन। दोस्तों, आपकी कक्षा के छात्रों के कंधे और सीना निचली कक्षा के छात्रों की अपेक्षा चौड़े होते हैं। इसका कारण है कि वे यौवनारंभा में प्रवेश कर चुके हैं और वृद्धि के कारण कंधे फैल कर चौड़े हो जाते हैं और लड़कियों में कमर का निचला भाग चौड़ा हो जाता है। वृद्धि के कारण लड़कों में शारीरिक पेशियां जो होती हैं वो लड़कियों की अपेक्षा सुस्पष्ट और गठी हुई दिखाई देती हैं। इसलिए किशोरावस्था के दौरान लड़कों और लड़कियों में जो परिवर्तन होता है वो अलग-अलग होता है। तीसरा प्रमुख परिवर्तन क्या है किशोरावस्था का? स्वर में परिवर्तन। दोस्तों, कभी-कभी आपको कक्षा में कुछ लड़कों की आवाज़ फटे जैसे दिखाई देने लगती है और यौवनारंभा की ये अवस्था है। यौवनारंभ में जो स्वर यंत्र होता है या लैरिंक्स होता है, इसमें वृद्धि प्रारंभ होने लगती है। लड़कों का स्वर तंत्र विकसित होकर अपेक्षाकृत बड़ा हो जाता है और लड़कों में बढ़ता हुआ स्वर तंत्र गले के सामने की ओर स्पष्ट उभरे हुए भाग के रूप में दिखाई देता है। और आप देखे होंगे गले के बीचले भाग में थोड़ी सी एक संरचना तिरछी उभरी हुई दिखाई देती है और इसको एडम्स एप्पल या कंठमणि कहते हैं। लड़कियों में स्वर यंत्र अपेक्षाकृत छोटा होता है, इसलिए ये बाहर से दिखाई नहीं देता है। सामान्यतः लड़कियों का स्वर उच्च तारत्व यानी उनकी पिच अधिक होती है, जबकि लड़कों का स्वर गहरा होता है। किशोर लड़कों में कभी-कभी स्वर यंत्र की पेशियों में अनियंत्रित वृद्धि होती है और आवाज़ फटने या भर्राने लगती है और यह स्थिति कुछ दिनों अथवा कुछ सप्ताह तक बनी रह सकती है, जिसके बाद स्वर जो है वो सामान्य हो जाता है। यहाँ पर देखिए, मानव का शरीर यंत्र या गले का यंत्र जो स्वर यंत्र है वो एडम्स एप्पल दिखाया गया है। यहाँ पे ये जो हिस्सा है वो एडम्स एप्पल का है, जो कि स्वर यंत्र में वृद्धि के कारण होता है। दोस्तों, इसके अलावा क्या होता है किशोरावस्था में? स्वेद और तैल ग्रंथियों की क्रियाशीलता में वृद्धि। दोस्तों, किशोरावस्था में स्वेद यानी पसीने की और तैल ग्रंथियों का स्राव बढ़ जाता है और इन ग्रंथियों की अधिक अभिक्रियाशीलता के कारण क्या होता है कि कुछ व्यक्तियों के चेहरे पर फुंसियाँ, मुहासे आदि आ जाते हैं। दोस्तों, स्वेद ग्रंथि, तेल ग्रंथि और लार ग्रंथि जैसी कुछ ग्रंथियां अपना स्राव वाहियों द्वारा स्रावित करती हैं। अंतःस्रावी ग्रंथियां जो होती हैं हार्मोनों को सीधे रुधिर प्रवाह में निर्मोचित करने लगती हैं, जिसे नलिका विहीन ग्रंथियां भी कहा जाता है। तो आपने देखा कि क्या-क्या परिवर्तन आते हैं किशोरावस्था के दौरान। लंबाई में वृद्धि होती है, स्वर तंत्र की वृद्धि होती है, इसके अलावा जनन अंगों का विकास होने लगता है।
जनन अंगों के विकास में क्या होता है कि दोस्तों मानव जननांगों का जब आप पिछले अध्यायों से तुलना करेंगे तो यौवनारंभ में नर जननांग जैसे कि वृषण और शिश्न पूर्णतः विकसित हो जाते हैं। वृषण से शुक्राणुओं का उत्पादन भी आरंभ हो जाता है। लड़कियों में अंडाशय साइज में वृद्धि हो जाती है और अंड परिपक्व होने लगते हैं और अंडाशय में अंडाणुओं का निर्मोचन भी आरंभ हो जाता है। इसके अलावा और क्या बदलाव आता है किशोरावस्था में, तो ये महत्वपूर्ण बदलाव आता है मानसिक, बौद्धिक और संवेदनात्मक परिपक्वता प्राप्त होना। दोस्तों किशोरावस्था व्यक्ति के सोचने के ढंग में बदलाव लाती है। पहले की अपेक्षा किशोर अधिक स्वतंत्र और अपने प्रति अधिक सचेत होता है। उनमें बौद्धिक विकास भी होता है। वे सोचने विचारने में काफ़ी समय लेते हैं और वास्तव में किसी व्यक्ति के जीवन का यह वह समय है जब उसके मस्तिष्क की सीखने की क्षमता सर्वाधिक होती है। दोस्तों कभी-कभी यद्यपि किशोर शारीरिक और मानसिक परिवर्तनों के प्रति अपने आप को ढालने के लिए प्रयास करता हुआ स्वयं को असुरक्षित महसूस करता है, लेकिन किशोर होने के नाते आपको ये समझना चाहिए कि असुरक्षित महसूस करने का कोई कारण नहीं है। ये परिवर्तन प्राकृतिक हैं जो कि शारीरिक वृद्धि के कारण उत्पन्न हो रहे हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों, ये जो किशोरावस्था के प्रारंभ के ये मुख्य लक्षणों के बाद कुछ गौण लैंगिक लक्षण भी होते हैं। दोस्तों वृषण और अंडाशय जनन अंग हैं। वृषण पुरुष का जनन अंग है, अंडाशय महिलाओं का जनन अंग है। वे युग्मक अर्थात शुक्राणु और अंडाणु उत्पन्न करते हैं। युवावस्था में लड़कियों के स्तनों का विकास होने लगता है और लड़कों के चेहरे पर बाल उगने लगते हैं दोस्तों, जिन्हें दाढ़ी मूछ कहा जाता है। ये लक्षण लड़कियों को लड़कों से पहचानने में सहायता करते हैं, अतः इन्हें गौण या द्वितीयक लैंगिक लक्षण कहा जाता है। लड़कों के सीने पर भी बाल आ जाते हैं। लड़कों और लड़कियों दोनों में ही बगल और जांघ के ऊपरी भाग अथवा प्यूबिक क्षेत्र में भी बाल आ जाते हैं। दोस्तों किशोरावस्था में होने वाले जो परिवर्तन हैं ये अनेक प्रकार के हार्मोन द्वारा नियंत्रित होते हैं। हार्मोन रासायनिक पदार्थ होते हैं। ये अंतःस्रावी ग्रंथियों और अंतःस्रावी तंत्र द्वारा स्रावित किए जाते हैं और यौवनारंभ के साथ ही वृषण पौरुष हार्मोन या टेस्टोस्टेरॉन का स्रावण आरंभ कर देता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, यौवनारंभ के साथ वृषण जो होता है वो पौरुष हार्मोन या पौरुष हार्मोन को टेस्टोस्टेरॉन भी कहा जाता है, उसका स्रवण आरंभ कर देता है और लड़कों में परिवर्तनों का कारक है जिसके बारे में आपने पढ़ा है। दोस्तों चेहरे पर बालों का आना, लड़कियों में यौवनारंभ के साथ ही अंडाशय में स्त्री हार्मोन या एस्ट्रोजन का उत्पादित होना प्रारंभ हो जाता है। लड़कों में या नर में टेस्टो टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन स्रावित होता है यौवनारंभ में और स्त्री हार्मोन या लड़कियों में एस्ट्रोजन हार्मोन उत्पादित होता है, जिससे स्तन विकसित होते हैं। दुग्ध स्रावी ग्रंथियां अथवा दुग्ध ग्रंथियां स्तन के अंदर विकसित होती हैं और इन हार्मोनों के उत्पादन का नियंत्रण एक अन्य हार्मोन द्वारा किया जाता है, जिसको कि पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्रंथि कहा जाता है। दोस्तों, पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्रंथि को भी को मास्टर ग्रंथि या मुख्य ग्रंथि कहा जाता है। अब आइए जानते हैं जनन कार्य आरंभ करने वाले हार्मोन की भूमिका क्या होती है। दोस्तों, जो अंतःस्रावी ग्रंथियां होती हैं वो हार्मोन रुधिर स्राव में स्रावित करती हैं, जिससे वह शरीर के विशिष्ट भाग अथवा लक्ष्य स्थल तक पहुंच सकें और लक्ष्य स्थल हार्मोन के प्रति अनुक्रिया करता है। हमारे शरीर में अनेक अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं। वृषण और अंडाशय जो हैं वो लैंगिक हार्मोन स्रावित करते हैं। और अभी अभी आपने ये पढ़ा है कि ये जो हार्मोन गौण लैंगिक लक्षणों के लिए उत्तरदायी होते हैं। लैंगिक हार्मोन भी पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन के नियंत्रण में है और पीयूष ग्रंथि यानी पिट्यूटरी ग्रंथि जो है अनेक हार्मोन स्रावित करती है। इनमें से एक हार्मोन जो होता है अंडाशय में अंडाणु और वृषण में शुक्राणु के परिपक्व होने को नियंत्रित करता है। तो आइए इस जो है आरेख के माध्यम से जानते हैं कि किस प्रकार से पीयूष ग्रंथि से स्रावित हार्मोन जननांगों को टेस्टोस्टेरॉन पुरुष नर में और स्टे एस्ट्रोजन स्त्रियों में स्रावित करने के लिए उद्दीपित करता है। इसके अलावा रुधिर प्रवाह में ये हार्मोन स्रावित होते हैं और शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचते हैं और फिर यौवनारंभ के समय में शरीर में परिवर्तन को उद्दीपित करता है। तो ये जो यौवनारंभ में शारीरिक परिवर्तन है हार्मोन द्वारा नियंत्रित होते हैं। दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि यौवनारंभ जो होता है व्यक्ति में जनन अवधि का प्रारंभ होता है, जब व्यक्ति जनन की क्षमता प्राप्त करता है। लेकिन क्या जनन काल एक बार प्रारंभ होने के बाद जीवन पर्यंत तक चलता रहता है या यह कभी समाप्त भी होता है, ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आइए इस प्रश्न का उत्तर इस टॉपिक के अंतर्गत खोजते हैं कि मानव में जनन काल की अवधि कितनी होती है। दोस्तों, जब किशोरों के वृषण और अंडाशय युग्मक उत्पादित करने लगते हैं तब वे जनन के योग्य हो जाते हैं और युग्मक की परिपक्वता और उत्पादन की क्षमता पुरुषों में स्त्रियों की अपेक्षा अधिक अवधि तक रहती है। स्त्रियों में जो जनन अवस्था का प्रारंभ है यौनारंभ यानी 10 से 12 वर्ष की आयु से हो जाता है और सामान्यतः 45 से 50 वर्ष की आयु तक चलता है। यौवनारंभ पर अंडाणु परिपक्व होने लगते हैं। अंडाशयों में एक अंडाणु परिपक्व होता है और लगभग 28 से 30 दिनों के अंतराल पर किसी एक अंडाशय द्वारा निर्मोचित होता है और इस अवधि में गर्भाशय की दीवार मोटी हो जाती है, जिससे वह अंडाणु के निषेचन के पश्चात युग्मनज को ग्रहण कर सके और इसके फलस्वरूप गर्भधारण होता है। दोस्तों, एक स्थिति ये भी है कि यदि अंडाणु निषेचन नहीं हो पाता तब उस स्थिति में अंडाणु और गर्भाशय का मोटा स्तर उसकी रुधिर वाहिकाओं सहित निस्तारित हो जाता है और इससे स्त्रियों में ऋतुस्राव होता है, जिसे कि ऋतुस्राव अथवा रजोधर्म कहा जाता है। ऋतुस्राव लगभग 28 से 30 दिन में एक बार होता है और पहला ऋतुस्राव यौनारंभ में होता है, जिसे कि रजोदर्शन कहा जाता है। लगभग 45 से 50 वर्ष की आयु में ऋतुस्राव होना रुक जाता है और ऋतुस्राव के रुक जाने की घटना को रजोनिवृत्ति कहा जाता है। प्रारंभ में ऋतुस्राव चक्र अनियमित हो सकता है और उसके नियमित होने में कुछ समय लग सकता है। दोस्तों, पहेली ये कहती है कि स्त्रियों में जनन काल की अवधि रजोदर्शन से रजोनिवृत्ति तक होती है, तो क्या यह सही है? तो ये दोस्तों बिल्कुल सही है, क्योंकि ऋतुस्राव जो है वो चक्र का नियंत्रण हार्मोन द्वारा होता है और इस चक्र में अंडाणु परिपक्व होता है, इसका निर्मोचन होता है, गर्भाशय की दीवार का मोटा होना और निषेचन न होने पर उसका टूटना शामिल है। और यदि अंडाणु को निषेचित हो जाता है तो वह विभाजन करता है और गर्भाशय में विकास के लिए स्थापित हो जाता है और इससे जो है गर्भधारण की प्रक्रिया शुरू हो जाती है और बाद में संतति का जन्म होता है। दोस्तों, संतति का लिंग निर्धारण किस प्रकार से होता है ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, यहाँ पे पहेली के मन में एक विचार आ रहा है कि मैंने अपनी माँ और चाची को बातें करते सुना कि मेरी चचेरी बहन का होने वाला बच्चा लड़का होगा या लड़की। मुझे ये जानने की उत्सुकता है कि इस बात का कैसे निर्धारण होता है या कैसे पता चलता है कि निषेचित अंडाणु लड़के में है अथवा लड़के में विकसित होंगे। तो प्रश्न ये है दोस्तों कि लड़का अथवा लड़की, तो निषेचित अंडाणु अथवा युग्मनज में जन्म लेने वाले शिशु के लिंग निर्धारण का संदेश होता है। ये संदेश निषेचित अंडाणु में धागे जैसी संरचना अर्थात गुणसूत्रों से निहित होता है और गुणसूत्र प्रत्येक कोशिका के केंद्रक में उपस्थित होते हैं। सभी मनुष्यों की कोशिकाओं के केंद्रक में 23 जोड़े गुणसूत्र यानी कि 46 गुणसूत्र पाए जाते हैं। इनमें से दो गुणसूत्र जो होते हैं, एक जोड़ी ये गुणसूत्र लिंग गुणसूत्र होते हैं, इनको यक्स और वाई के से संकेतित किया जाता है। स्त्रियों में दो एक्स गुणसूत्र होते हैं, मनुष्य में एक यक्स गुणसूत्र और एक वाई गुणसूत्र होता है। युग्मक, युग्मक जिसे कि अंडाणु और शुक्राणु में गुणसूत्रों का एक जोड़ा होता है, ये अनिषेचित अंडाणु सदा एक यक्स गुणसूत्र होता है, लेकिन शुक्राणु दो प्रकार के होते हैं, इनमें से एक यक्स गुणसूत्र और दूसरे में वाई गुणसूत्र होता है। दोस्तों, मामला ये है और प्रक्रिया ये है कि जब यक्स गुणसूत्र वाला शुक्राणु अंडाणु को निषेचित करता है तो युग्मनज में दोनों यक्स गुणसूत्र होंगे और वह मादा शिशु में विकसित होगा। और यदि अंडाणु को निषेचित करने वाले शुक्राणु में वाई गुणसूत्र हैं तो वह युग्मनज नर शिशु में विकसित होगा। तो इससे एक प्रश्न ये उठता है कि यक्स यक्स जो गुणसूत्र होते हैं वो स्त्री यानी मादा यानी शिशु, स्त्री शिशु को जन्म देंगे और यक्स वाई जो है गुणसूत्र ये पुरुष शिशु को या नर शिशु को जन्म देंगे। तो इसलिए एक प्रश्न का उत्तर ये कि बच्चे का जो लिंग निर्धारण होता है उसमें पुरुष के गुणसूत्र की भूमिका होती है। यहाँ पर देखिए एक्स और वाई गुणसूत्र ये पुरुष के गुणसूत्र हैं और वाई और एक्स मिलते हैं तो लड़का और एक्स और एक्स मिलते हैं तो जो है वो लड़की होती है। दोस्तों अब आप जान गए होंगे कि जन्म से पूर्व शिशु के लिंग का निर्धारण उसके पिता के लिंग गुणसूत्र के द्वारा होता है और ये धारणा है कि बच्चे के लिंग के लिए उसकी माँ उत्तरदायी है, पूर्णतः निराधार है और अन्याय संगत है। यानी जो गर्भ में पलने वाला शिशु लड़का है या लड़की, ये पिता के गुणसूत्र के द्वारा निर्धारित होता है। अब आइए जानते हैं लिंग हार्मोन के अतिरिक्त अन्य हार्मोन कौन से होते हैं। दोस्तों पीयूष ग्रंथि, जिसे कि पिट्यूटरी ग्रंथि अथवा मास्टर ग्लैंड कहा जाता है, उसके द्वारा स्रावित हार्मोन जननांगों को उनके हार्मोन उत्पन्न करने के लिए उद्दीपित करते हैं यानी प्रेरित करते हैं। पीयूष ग्रंथि एक अंतःस्रावी ग्रंथि है जो मस्तिष्क से जुड़ी हुई होती है। पीयूष ग्रंथि वृषण और अंडाशय के अतिरिक्त हमारे शरीर में थायराइड, अग्नाशय और एड्रिनल यानी अधिवृक्क जैसी अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियां भी होती हैं। पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क में, मनुष्य के मस्तिष्क में होती है। गले पर थायराइड ग्रंथि होती है। यहाँ पर देखिए एड्रिनल ग्रंथि और अग्नाशय है। फिर स्त्रियों में अंडाशय की स्थिति होती है और पुरुषों में वृषण की उपस्थिति होती है। तो दोस्तों बूझो और पहेली जो बच्चे हैं जिनके माध्यम से हम कई सारे सवालों का जवाब पाते हैं, उनको याद है कि एक बार जब वो अपनी डॉक्टर बुआ के यहाँ गए थे तब उन्होंने वहाँ काका नाम के एक लड़के को देखा था जिसका गला बहुत फूला हुआ और उभरा हुआ था। उनकी बुआ ने उन्हें बताया कि काका को गाइटर नामक व्याधि है जो कि थायराइड ग्रंथि का रोग होता है और काका की थायराइड ग्रंथि थायरॉक्सिन हार्मोन का उत्पादन नहीं कर रही थी। तो दोस्तों आपने जान लिया कि गले का घेंघा रोग ये थायराइड ग्रंथि के कारण होता है। जब किसी व्यक्ति में थायराइड ग्रंथि थायरॉक्सिन हार्मोन का उत्पादन नहीं करती है तो उसको ग्वाइटर या घेंघा रोग हो जाता है। और उनकी डॉक्टर बुआ ने ये भी बताया कि उनके फूफा जी मधुमेह या डायबिटीज़ से पीड़ित हैं क्योंकि उनका अग्नाशय जो है वो इंसुलिन हार्मोन का उत्पादन पर्याप्त मात्रा में नहीं कर रहा है। और इंसुलिन जो होता है, इंसुलिन एक हार्मोन है जो शरीर में यानी रक्त में शर्करा या ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। और जिस व्यक्ति के शरीर में इंसुलिन हार्मोन का उत्पादन या स्रवण पर्याप्त मात्रा में नहीं होता है उन्हें मधुमेह या डायबिटीज़ नामक बीमारी हो जाती है।
दोस्तों, एड्रिनल ग्रंथि जो होती है, एड्रिनल ग्रंथि ऐसे हार्मोन उत्पादित करती है जो कि रुधिर या रक्त में नमक की मात्रा को संतुलित करते हैं और एड्रिनल ग्रंथि से एड्रीनेलिन नामक हार्मोन का स्रावण होती है और एड्रीनेलिन जो होता है वो क्रोध, चिंता, उत्तेजना की अवस्था में तनाव के संयोजन का कार्य करता है। तो थायरॉक्सिन, थायराइड और एड्रिनल ग्रंथि ये सभी पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन के माध्यम से जो आदेश मिलता है उसके अनुसार अपने हार्मोन का स्रावण करते हैं। पीयूष ग्रंथि दोस्तों वृद्धि हार्मोन को भी स्रावित करते हैं जो व्यक्ति की सामान्य वृद्धि के लिए आवश्यक होती है। और बूझो के मन में ये सवाल आता है कि क्या अन्य जंतुओं में भी हार्मोन स्रावित होते हैं जैसे मनुष्य में होता है, क्या जनन प्रक्रिया में उनका कोई योगदान होता है? तो बिल्कुल दोस्तों, मानव की तरह अन्य जंतुओं में भी जो है हार्मोन का योगदान होता है। रेशम के कीट और मेढक के जीवन चक्र के बारे में आप पिछले अध्याय में पढ़ चुके हैं। इल्ली को वयस्क बनने में अनेक चरणों से गुजरना पड़ता है। रेशम के कीट के जीवन चक्र को आप अगर जो देखेंगे या फिर टैडपोल को वयस्क मेढक बनने के लिए अनेक चरणों से गुजरना पड़ता है। लार्वा से वयस्क बनने में इस परिवर्तन को कायांतरण कहा जाता है और कीटों में जो कायांतरण का नियंत्रण है वो कीट हार्मोन के द्वारा होता है। मेढक में थायराइड द्वारा स्रावित जो हार्मोन होता है थायराक्सिन इसका नियमन करता है। थायराक्सिन के उत्पादन के लिए जल में आयोडीन का उपस्थित होना आवश्यक है और यदि जल जिसमें टैडपोल वृद्धि कर रहे हैं पर्याप्त मात्रा में आयोडीन नहीं है तो टैडपोल वयस्क मेढक में परिवर्धित नहीं हो सकते। तो देखिए आपके लिए यहाँ पर एक महत्वपूर्ण तथ्य मिल गया है दोस्तों कि जो टैडपोल है या मेढक के लार्वा की अवस्था है उसमें जो थायराक्सिन ग्रंथि है इसका निर्माण करता है या नियमन करता है और जिस जल में आयोडीन की मात्रा या उपस्थिति नहीं है वहाँ पर जो टैडपोल होते हैं यानी वयस्क मेढक से पहले की अवस्था वो टैडपोल वयस्क मेढक में परिवर्धित नहीं हो सकते हैं। और यहाँ पर देखिए बोझो कहता है कि यदि व्यक्ति के आहार में पर्याप्त मात्रा में आयोडीन की मात्रा नहीं हो तो क्या उन्हें थायरॉक्सिन की कमी के कारण ग्वाइटर हो जाएगा? तो बिल्कुल, यदि किसी व्यक्ति में थायराइड आयोडीन की मात्रा नहीं मिल रही हो, उसके पोषक आहार में नहीं है, तो उसे जो है ग्वाइटर या घेंघा रोग हो सकता है। अब आइए जानते हैं दोस्तों जननात्मक स्वास्थ्य। तो व्यक्ति का कायिक और मानसिक विसंगति मुक्त होना उस व्यक्ति का स्वास्थ्य कहलाता है। स्वास्थ्य में केवल शारीरिक स्वास्थ्य ही नहीं बल्कि मानसिक स्वास्थ्य भी आता है और किसी भी आयु के व्यक्ति के शरीर को स्वस्थ रखने के लिए उसे संतुलित आहार की आवश्यकता होती है और व्यक्ति को वैयक्तिक स्वच्छता और सफाई का नियंत्रित रूप से पालन और पर्याप्त शारीरिक व्यायाम भी करना चाहिए। और ये जो व्यायाम है और संतुलित आहार है ये किशोरावस्था में और जब शरीर को वृद्धि की आवश्यकता होती है, जब शरीर वृद्धि करता है तो ये सभी बातें और भी आवश्यक हो जाती हैं। यानी किशोरावस्था में व्यक्ति को पोषक तत्वों और संतुलित आहार की अधिक आवश्यकता पड़ती है।
आइए जानते हैं किशोर की पोषण आवश्यकताएं क्या होती हैं। तो किशोरावस्था तीव्र वृद्धि और विकास की अवस्था है। ये एक क्रांतिक स्टेज होता है दोस्तों, इसलिए किसी किशोर को आहार नियोजन या जो भोजन है वो अत्यंत सावधानीपूर्वक करना चाहिए। और संतुलित आहार जो होता है दोस्तों, संतुलित आहार या बैलेंस्ड डाइट जो होता है उसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन और खनिज के पर्याप्त मात्रा में उपस्थिति होनी चाहिए। और ये संतुलित आहार किशोरावस्था के लिए बहुत ज़रूरी है। हमारा जो भारतीय भोजन है इसमें रोटी, चावल, दाल और सब्जियां होती हैं, बहुत ही संतुलित आहार है। और दूध अपने आप में संतुलित भोजन है। फल भी हमें पोषण देते हैं और शिशुओं को माँ के दूध से संपूर्ण पोषण मिलता है जिसकी कि उन्हें ज़रूरत होती है। इसके अलावा आयरन की आवश्यकता जो है मनुष्य में लौह इसमें होता है, आयरन में लौह तत्व होता है और ये रुधिर का निर्माण करता है। लोहा जो है ये पत्तीदार, हरी पत्तेदार सब्जियों में, गुड़, मांस, संतरा, आंवला इत्यादि में जो है लोहे की पर्याप्त मात्रा होती है। दोस्तों, दोपहर और रात्रि के भोजन के खाद्य पदार्थों में जब आप देखेंगे कि क्या वो संतुलित है तो इसमें ऐसे खाद्यान्न सम्मिलित होने चाहिए जो ऊर्जा प्रदान करते हैं। इसमें दूध, मांस, नट और दालें होनी चाहिए जो वृद्धि के लिए प्रोटीन प्रदान करती हैं और इसमें वसा और शक्कर भी शामिल होना चाहिए जो कि शरीर को पर्याप्त ऊर्जा प्रदान करता है। दोस्तों, फल और सब्जियों का हमारे भोजन में क्या स्थान है? तो फल और सब्जियां जो हैं इनसे हमें एक एंटीऑक्सीडेंट मिलता है जो शरीर में जो हानिकारक अवयव होते हैं उनको समाप्त करने के लिए बहुत उत्तरदायी होते हैं। दोस्तों, चिप्स और पैक किए हुए अथवा डिब्बा बंद खाद्य पदार्थ बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, लेकिन उन्हें नियमित भोजन के स्थान पर नहीं खाना चाहिए क्योंकि उनमें पोषक मात्रा जो है वो पर्याप्त नहीं होती है और शरीर अनेक व्याधियों से युक्त हो जाता है। दोस्तों, चिप्स और तैलीय पदार्थों को जंक फूड कहा जाता है। जंक फूड खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन इनकी बहुत कम मात्रा प्रयोग की जानी चाहिए। यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक चार्ट या पोस्टर है जिसके द्वारा इसमें आपके भोजन में क्या-क्या चीज़ें शामिल होनी चाहिए। मांस है, सब्जियाँ हैं, इसमें हरी पत्तेदार सब्जियाँ, गाजर, मूली, टमाटर और बैंगन को शामिल किया गया है। फल यानी सेब, संतरा, अनार, मौसमी, दूध और अंडे तथा खाद्यान्न यानी दालें, गेहूं, चावल, ये सभी हमारे भोजन के संतुलित बनाने के लिए आवश्यक हैं। व्यक्तिगत स्वच्छता भी बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिदिन एक बार स्नान भी करना चाहिए। किशोरों के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि पसीने की ग्रंथियों से अनेक क्रियाशीलता के कारण शरीर से गंध आने लगती है। शरीर के सभी भागों को स्नान करते समय अच्छे से धोना चाहिए और यदि सफाई नहीं रखी गई तो बैक्टीरिया के संक्रमण होने का खतरा रहता है। और लड़कियों को ऋतुस्राव के समय सफाई पर विशेष ध्यान देना चाहिए।
और उन्हें अपने ऋतुस्राव चक्र का ध्यान में रखते हुए ऋतुस्राव के लिए तैयार होना चाहिए। दूसरी बात यह है दोस्तों, शारीरिक स्वच्छता के अलावा शारीरिक व्यायाम यानी फिजिकल एक्सरसाइज भी बहुत ज़रूरी है। ताज़ी हवा में टहलना और खेलना शरीर को चुस्त और स्वस्थ रखता है। सभी युवा किशोर लड़के और लड़कियों को टहलना और व्यायाम करना, बाहर खेलना बहुत ज़रूरी होता है। दोस्तों, कुछ भ्रांतियां भी हैं हमारे समाज में, कुछ भ्रांतियां हैं कि क्या करें और क्या ना करें। दोस्तों, आपने मनुष्य के जनन संबंधी वैज्ञानिक तथ्य और सिद्धांतों के विषय में जाना। बहुत सी असत्य धारणाएं प्रचलित हैं। आपको जानकर किशोर होने के नाते छोड़ देना चाहिए, जैसे कि किशोरों के शारीरिक परिवर्तन संबंधी अनुभव को लेकर अनेक भ्रांतियां और कुछ झूठी अवधारणाएं हैं। इनमें से कुछ नीचे दी गा-, दी जा रही हैं और कुछ तर्क प्रस्तुत आप इसमें कर सकते हैं। देखिए, ऋतुस्राव के समय यदि कोई लड़की किसी लड़के को देखती है तो वह गर्भवती हो जाती है, ये एक मिथ्या धारणा है। संतान के लिंग के लिए उसकी माँ उत्तरदायी है, ये भी एक गलत धारणा है। और ऋतुस्राव की अवस्था में लड़की का रसोई में काम करना निषिद्ध है, ये हमारे समाज की अनेक भ्रांतियाँ हैं, असत्य कथन हैं और मिथ्या हैं। इनको कभी ध्यान नहीं देना चाहिए, इनका कोई आधार नहीं है और इन सब चीज़ों को छोड़ देना चाहिए। दोस्तों, नशीली दवाओं या ड्रग्स का निषेध क्यों ज़रूरी है? तो किशोरावस्था व्यक्ति के शारीरिक और मानसिक रूप से अधिक सक्रियता का समय है, जो वृद्धिकाल का एक सामान्य भाग है। इसलिए भ्रमित अथवा असुरक्षित न महसूस करें। यदि कोई व्यक्ति आपको ये बताता है किसी ड्रग्स या नशीली दवा के सेवन से आप अच्छा और तनाव मुक्त महसूस करेंगे, तो आपको इसके लिए न कहना चाहिए जब तक कि वह डॉक्टर द्वारा न दी गई हो। और न, ड्रग्स जो होते हैं दोस्तों, वो नशीले पदार्थ होते हैं। यदि नशे प-, नशे की या नशीले पदार्थों की एक बार लत पड़ जाती है तो आपको इन्हें बार-बार लेने की इच्छा होती है, लेकिन बाद में ये बहुत ही हानिकारक होता है और ये स्वास्थ्य और खुशी दोनों को ही बर्बाद कर देता है। दोस्तों, आपने एड्स के बारे में अवश्य सुना होगा। ये एचआईवी नामक खतरनाक विषाणु या वायरस से होता है। ये वायरस जो है एक पीड़ित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में ड्रग के इस्तेमाल से की जाने वाली सिरिंज द्वारा भी जा सकता है और वायरस का संक्रमण दूसरे माध्यमों से जैसे पीड़ित रोगी की मां से दूध द्वारा उसके शिशु में हो सकता है। दोस्तों, एचआईवी से पीड़ित व्यक्ति के साथ यदि लैंगिक संपर्क स्थापित कर किया जाए तब इससे भी रोग का संक्रमण हो सकता है, इसलिए ऐसी स्थितियों से बचना चाहिए। आइए जानते हैं किशोर द्वारा गर्भधारण की प्रक्रिया क्या है। दोस्तों, हमारे देश में विवाह की विधि संगत आयु लड़कियों के लिए 18 वर्ष और लड़कों के लिए 21 वर्ष है, आप जानते हैं। इसका कारण ये है कि टीन आयु जो है, किशोर जो है, लड़कियां माँ शारीरिक और मानसिक रूप से मातृत्व के लिए तैयार नहीं होती हैं। बाल विवाह या यदि कम उम्र में विवाह और मातृत्व से माँ और संतान दोनों में ही स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। इससे युवा स्त्रियों के लिए व्यवसाय के अवसरों में कमी आती है, क्योंकि वे मातृत्व की जिम्मेदारी उठाने के लिए सक्षम नहीं होती, इसलिए वे अनेक प्रकार की मानसिक पीड़ा से भी ग्रस्त रहती हैं। तो ये था आज का अध्याय, अध्याय दस, जो था किशोरावस्था की ओर। और इस अध्याय में आपने कई ऐसे प्रश्नों के जवाब पाए जो कि आपके मन में अनेक प्रकार से उलझनों के रूप में शामिल होता है और इस अध्याय के अध्ययन से आपको कई भ्रांतियों और अनेक प्रकार के शंकाओं का समाधान हो गया होगा। अब आइए जानते हैं कि आपने इस अध्याय के अध्ययन से क्या सीखा। तो यौनारंभा, यौनारंभ होने पर व्यक्ति जनन में सक्षम हो जाता है। ग्यारह वर्ष की आयु से उन्नीस वर्ष की अवधि तक किशोरावस्था कहलाती है। यौनारंभ का प्रारंभ होने पर जनन अंगों में वृद्धि होती है, शरीर के विभिन्न स्थानों पर बाल आने लगते हैं, लड़कियों में स्तन विकसित हो जाते हैं और लड़कों के चेहरे पर दाढ़ी मूछें आ जाती हैं। किशोरावस्था में स्वर यंत्र की वृद्धि होने के कारण लड़कों की आवाज़ फटने लगती है। इसके अलावा एक परिवर्तन ये होता है कि किशोरावस्था में लंबाई में वृद्धि होती है। इसके अलावा यौवनारंभ और जनन अंगों का परिपक्व होना हार्मोन के द्वारा नियंत्रित होता है। हार्मोन क्या है? तो हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियों के द्वारा स्रावित पदार्थ हैं जो रुधिर में सीधे पहुंचते हैं। दोस्तों, पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्रंथि जो होती है ये हार्मोन स्रावित करते हैं, जैसे कि वृद्धि हार्मोन और अन्य ग्रंथियां जैसे वृषण, अंडाशय, थायराइड और एड्रीनल को हार्मोन स्रावित करने के लिए उद्दीपित करते हैं। अग्नाशय इंसुलिन का, थायराइड थायराक्सिन का और एड्रेनल जो होता है एड्रेनालिन हार्मोन उत्पादन करते हैं। दोस्तों, टेस्टोस्टेरॉन नर हार्मोन होता है और एस्ट्रोजन मादा हार्मोन है। देखिए, गर्भाशय की दीवार निषेचित अंडाणु को ग्रहण के लिए अपने आप को तैयार करती है और निषेचन न होने की स्थिति में गर्भाशय की दीवार की आंतरिक सतह निस्तारित होकर शरीर से बाहर रक्त के साथ प्रवाहित हो जाती है। इसे ऋतुस्राव अथवा रजोधर्म कहा जाता है। दोस्तों, अजन्मे शिशु का लिंग निर्धारण इस बात पर निर्भर करता है कि युग्न युग्मनज में जो गुणसूत्र हैं वो यक्स यक्स गुणसूत्र हैं अथवा यक्स वाई गुणसूत्र हैं। और अंत में किशोरावस्था में संतुलित आहार और व्यक्तिगत स्वच्छता, एक्सरसाइज आदि का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। वीडियो आपके लिए कितना लाभकारी हुआ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।